शबीरपूर के दूसरे फेस्बूक लाइव में आपका स्वागत है चलचतर भ्यान से अभी हम लोग जैसे मैंने आपको बताया कि शबीरपूर के कई सारे दलिट समाज के लोग आज भूकरताल पर बैठे हैं क्योंकि जो रासुका लगी है सिर्फ एक तो भीम आर्मी के संस्थाफ़क चंशेखराजाद पर राशुका लगी है लेकिन उसी के साथ-साथ शबीरपूर के भी कई सारे दो लोगों पर रासुका लगी है और दो दलिटों पर रासुका लगी है उसी के साथ-साथ कई सारे औ कई सारे और लोग कही सारे और लोग दलित समाद से हमले और हमले थें आज जेल में हैं जिन Kin AFS कहीं पर लग रासुका नहीं है लगी लेकिन अफिर पिर दईश्कों के अफिंडर में पूंतेश हम जिन firmly दलें जेल में पर रासुका नहीं लगी राकुड़ beneficiário हैं लोग अपने कॉमेंट्स या कोई भी संदेश हो शबीरपूर के लोगों के लिए वो आप भेजते रहें हम आपके संदेश यहां तक जरूर पहुंच आएंगे लेकिन जो लोग जिनके रिष्टदार अभी जेल में हैं चाहे भाई हो चाहे बेटे हो चाहे पती हो वो या पि और दीपा के पिता जी जो की इस गाओं के प्रधान भी है शिवकुमार जी उण पर भी रासूपा लगी है दीपा कब अ अटिघी की और अपके पिता जेल में अटा जिए को बहुत है ते रासूपा कब लगी की अचा कब अचा आपके आर्इस्टिंग की ख़िटे आं ले कर गया था बोलिया पंदरा पंदरा मही को पंदरा कौन सी जून को पंदरा अक्टूबर को रसूका लगी थी माफ करिएगा ये अभी एक कॉमेंट करो कॉमेंट आया है जगदीश सहाब का शबीरपूर के लोगों के लिए अपना समर्थन दिया है उन्हें लिखा है संगर्श करो हम आपके साथ हैं जैभीम अरुना जिनके भाई अभी जेल में हैं अरुना क्या नाम है अपके भाई का और क्यों जेल में गए हैं वो जी में पांस तारीक के दंगे में रात में उठा लिए गए थे और उसके उमर पंद्रा सुगा था लिए और उन्हें कुल अब इच्छे मेंने और ये साथा मेले श्टाइब हो तुका और मतलब जेल में उनके वहाँ पर जाने पर है क्यों हमारे में सब सब चोटा है उसके वज़े से खाना पीना कोई अच्छा नहीं हो पाता है ऐसा ही रख रहता है और फिलाल ममी कल उनसे मिलने के लिए गई थी उनकी आए ख़ता से बुखार आ रहा हुना है सब्सक्राइब हो लेकिन उन्हें कोई दवाई या कोई टीटमेंट नहीं हो पारा जेल के आप अभी कब उनसे मिलने गए था है तो क्या बता रहे थे वो आपको उनकी फोटो भी शायद आपके छोटो की फोटो आप देखें चोटो चोटा अभी 15 या 16 साल के हैं और इनको भी जेल डाल दिया गया है शबीपूर काउं के एक दलित नौजवान है और आप यह देख के उपर रासूकाइं भी लगाई जा रही है और जेल भी भेजा जा रहा है एक और मेसेज आया है अली हाश्मी साब से संगहर्श करो हम सब आपके साथ हैं सबीरपूर के लिए प्रशासन होश में आए तो देश भर से लोग अपना समर्थन आप लोगों के लिए भेज रह कि दिक्कते हो रही है घर में उनकी जेल जाने के बाद और रासूका लगने के बाद ने के बाद। वजय देः तो लड़ क्या नगडेश कि आगड़ ड़िए झानेगी भाद लडकी एक महनने बाद लडकी ठीया इसके जाने के भाद जेल मेजाने के बार तो रगांची नगाई लड़ी कि अजुने आप देखें ये लोग और सोनू मजदूरी करता था और जो सब लोग अभी जेल में हैं चाहिए सोनू होुआ जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर जादतर लोग जो बैठे हैं और जो जेल भी गए हैं वो सब यहाँ के राजपूतों की ही खेतों में काम करते थे राजपूतों के लिए ही काम करते थे और आज इस दंगे के बाद पांच मईए के दंगे के बाद काम भी मिलना कईयों को बंद हो चुका है कईयों लोगों को तकलीफे भी बहुत हो रही है उसकी वज़ा से आरुना अभी आप पता रहे थे कि आप क्या पढ़ रहे थे हैं जिनकी पढ़ाई भी नौजवान लड़के लड़कियां जिनकी पढ़ाईयां भी रुख गई हैं इस दंगे की वज़ा से और ये हैं उनकी ये सोनु कुबार हैं जो अभी जेल में हैं जिन पर रासुका भी लगी है राजपूतो के ही यहां खेतों में काम करते थे मजदूरी करते थे और यही यहां पर लगबग हाला थे कि कई सारे यहां नौजवान हैं कई सारे यहां लोग हैं जो यहां अलग अलग जगा लेकिन मजदूरी भी मिलनी कईयों को बंद हो गई है पांच महीं के दंगे के बाद और उल्टा ही यहां पर रासूकाएं भी दलत समाज के ही लोगों पर लगाई जा रही है ये कैसा रवया है इस सरकार का इस प्रशासन का ये एक बहुत बड़ा सवाल है और इसी के खिलाफ आज यहां पर शबीरपूर में लोग भूकरताल पर बैठे हैं अली हाश्मी जी का और प्रमोद आजाज जी का भी एक संदेश आया है आप लोगों के लिए वो कह रहे हैं कि आपके संगर्श में पूरे भारत के दलित आपके साथ है जैभीम तो आप देख सकते हैं कि कार नहीं सुनती तो जेल भरो अभियान चलाएंगे जब तक रासू का हटाई ना जाए तो आप लोग भी जाने की देश भर से लोग आपके संगर्श में आपके साथ खड़े हैं जेल भरो की बात कर रहे हैं विरोध प्रदर्शन करने की बात कर रहे हैं हम कुछी देर में और अभी महिंदर जी का भी एक संदेश आया है मायावती जी शबीरपूर केस में हस्तक शेप करे बहुदन समाज को का ध्यान दे जी ये भी एक सवाल कई लोग अभी पूछ रहे हैं कि क्यों मायावती जी इस मुद्दे पर नहीं बोल रही है खासकर कि जो रासुकाय लगी है शबीरपूर के लोगों पर भी जो रासुकाय लगी है और उसी के साथ साथ चंद्शिक हराजाद पर भी जो अभी रासुका लगी है कुछ दिन पहले ये एक बड़ा सवाल है और इस सवाल को कई लोग अभी पूछ रहे हैं उम्मीद करते हैं कि मायवती जी और अन्य राजनेता भी इन रासूकाओं के खिलाफ और शबीरपूर के लोगों के साथ और यहां के आम दलित समाज जिन पर शोशन हो रहे उनके साथ अपना समर्थन व्यक्त करेंगे अरुना आप कुछ और जोड़ना चाहते हैं हम यही उम्मीद कर सकते हैं जो अभी अरुना ने बोला ऐसा ना हो उन्होंने कहा कि चाह किसी की जान भी चली जाए लेकिन हम लोग यहां इस भूकरताल से नहीं हटेंगे जब तक रासूकाओं नहीं हुटाए जाएंगी हम यही उम्मीद करते हैं कि प्रशासन इसको सुनेगा इनकी मांगो को सुनेगा और इस तरह की नौबत नहीं आएगी स्यद समी उल्ला का एक संदेश आया है दलित भाईयों और बहनों ने दलित भाईयों और बहनों से निवेदन हैं आप सब मिलकर चंदरशेखर आजाद के लिए आंदोलन करें जैसे आप देख रहे हैं कि इस मुद्दे को आज एक देश व्यापी मुद्दा बन चुका है और जो पांच तारीक को जो पांच मई को घटना हुई थी वो यहीं इसी शबीरपूर गाउं से ही शुरू हुई जहां पर दलितों पर हमला हुआ उन्हीं के उपर केस लगाए हैं चंदरशेख राजाद रावन उन पर भी दो तीन दिन पहले रासुका लगा दी गई है अब सभी से अनुरोध हैं कि आप लोग अपने मेसेज़ेस भेशते रहिए आप लोग अपने संदेश भेशते रहिए अगर आप कुछ शबीरपूर के जनता को बोलना चाहते हैं कई लोग ये भी पूछ रहे हैं कि क्या योगी सरकार जो नई सरकार आई है बाजपा की जो सरकार आई है उसके बारे में आप लोग की क्या राय है क्योंकि ये जो बाजपा की सरकार पहले केंद्र में आई थी सबका साथ सबका विकास का नारा देते हुए और फिर वही ना अगर यह सरकार नहीं तो एसा नहोंता जित लोगों के साथ, यह सिर्फ अपने लोगों को देखती है जरसे हम गरीब लोग दलित लोग और बाकी काश्ठ भी आती हैं मतलब अगर यह एसा लगवा तो ब्राबर रखती ना सब्सक्रावाण जी थीए उन्हें विमार हें उनका ठीपमेंट निकराया उन्हें ने मान लेकी साजी सरची गई है और जैसे कि मेरे भाई छोटे हैं, जेल खंदर देवबंद है, वहाँ पे भी उन्हें कोई दवाई वगारा नहीं मिलें, तो ये सरकार की एक चाल है. आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि ये सरकार का एक तरफा कारवाई है, एक तरफा रवाईया है, दलित विरोधी है. अब इमन्यो गांधी ने कहा है, पीपल रेड़ी टू डाए, देया डाइंग एवरी डेए, वो कह रहे हैं कि लोग मरने के लिए तयार हैं और लोग रोज मर भी रहे हैं, लेकिन शायद हम अपनी आंख मूंद रहे हैं इन सच्चाईयों से, यही सच्चाई है, हो भी सकती है कुछ हद तक लेकिन आप जैसे देख रहे हैं कि शबीरपूर के नौजवानेों, शबीरपूर के दलितों पर जो हमला हुआ था पांच महीं को, उसके बावजूद अभी तक ऐसा नहीं है कि शबीरपूर के दलित वहां पर हिम्मत हार गए हैं यह डर के बैठ गए हैं, संगर्ष उनका आज भी जारी है, शांति प्रियत तरीके से संगर्ष कर रहे हैं, भूकरताल पर बैठ रहे हैं और हम यहीं उमीद कर सकते हैं कि बहुत जल्दी इसका समधान प्रशासन और शासन निकालेंगे और यहां के दलित समाच पर और जो अभी तक काफी पीड़ा ह चुकी है, और इस तरह की पीड़ा ना हो, एक और सवाल है नरेंदर सिंग जी का कि नैशनल मीडिया इस मुद्दे को नहीं दिखाया, यह हमारे सामने भी सवाल है कि कहीं ना कहीं कुछ एक चैनल को या कुछ एक वेब साइट को छोड़ दें अगर लेकिन नैशनल मीडिया शबीरपूर के पास, जो हिंसा हुई थी शबीरपूर में, वो वापस क्यों नहीं आ रहा है, इस तरह के मुद्दे यहां लगाता है, दलितों पर हमले होते आ रहे हैं, और भी गाओं में होए हैं, लेकिन इस पर क्यों बातचीत नहीं हो रही है, अरुना आपके लिए एक लोग शबीरपूर यहां पर आएंगे और खुद यहां पर आके अपना समर्थन व्यक्त करेंगे, हम थोड़ी देर बाद वापस आएंगे, एक और अभी मेसिज आपको पढ़ लें, अर्जन सिंग रिगर जी कह रहे हैं, हम राजस्तान से पांसो लोग आ रहे हैं, मेरे ख आपके समर्थन में, और कोई कुछ जोड़ना चाहेंगे, बुलिया, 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 यहां पर अत्रे चार हो रहा है, यहां पर सब परिसान है, और जो मेरे वाईर है, उनका पर पढ़ाई भी चुट गई, हमारी भी चुट गई, सब कष्ट है, आसी, सब पत्रे चा लो रहा, और पस बहुत बुराल हो रहा, हम कही भी नहीं सप्ते, कितिने अचमे में दुखई आ है, हम कोई पता है, इम अपनी बात रख रहे है, 6 मीने होंगे, कोई मेरी उकारवाई नहीं कर रहा, सब भार भी सरकार साथ नहीं दे दी, कुछ भी नहीं कर द bre आ पर, ना कि जैसे आप देख रहे हैं यहाँ एक बहुत बड़ा सवाल यह है कि डियम से भी और जो प्रशासन है किसी का भी समर्थन यहां लोगों को नहीं मिल रहा है सब को यह मैसूस हो रहा है कि शायद एक पक्षिया कारवाई हो रही है बहुत सारे लोग आप ध्यान रखें कि बहुत सारे यहां पर जो नौजवान लड़कियों से जो हम बात कर रहे थे जो कह रही थी महिलाएं कि उनकी पढ़ाई छूट गई है यह बहुत सारे बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जो पहली पीडी अपनी परिवारों से हैं जो उच्छ शिक्षा तक जा रही थी माबाप ने बहुत संगर्श करके उच्छ शिक्षा तक भेजा था लेकिन आज इस हिंसा की वज़े से इनकी ये पढ़ाई भी रुक रही है और जो प्रशासन का रवया रहा है इनमेंसे कई सारे लोगों को अब एक तरफा कारवाईयां जो हो रही है जो इन पर दमन चल रहा है इसे कई सारे लोगों को अब काम भी नहीं मिल रहा है, मजदूरी भी नहीं मिल रही है, उसी के साथ साथ इनके बच्चों की पढ़ाईयां भी रुक रही हैं, और जैसे अनुने कहा कि आने वाले कई दिनों तक जब तक इनको नियाएं नहीं मिलेगा, जब तक रासुकाई न नहीं हटेंगी, शबीरपूर के दलित कहरे हैं कि यहां पर भूकरताल पर बैठे रहेंगे, हम यहीं उमीद करते हैं कि शासन प्रशासन ऐसी कोई घटना ना हो, उससे पहले यहां पर आके इनकी मांगों को सुनें और उस पर अमल करें, आप जोड़े रहें चल चत्र अभ कर द को आफ कर दनकी मांगों को स्च चत्र अवजा देन्नाओ.